नमस्कार दोस्तों, आइए आज सुनते हैं श्री शरत चंद्र जी द्वारा रचित उपन्यास चरित्रहीन का अगला अध्याय। सतीश के चित्त में एक अग्निशिखा रात दिन जलने लगी। यह बात वह अपने निकट अस्वीकार नहीं कर सका। उस आग में निरंतर जलते रहने के कारण उसका इतना ज़्यादा बलवान शरीर निस्तेज हुआ जा रहा है। इसका स्पष्ट अनुभव कर वह उद्विग्न हो उठा। बिहारी को बुलाकर कहा, एक बार फिर सामान बांधना होगा रे, आज हम लोग शाम की गाड़ी से घर चलेंगे। बिहारी ने प्रश्न किया, देश के घर या पछा के घर बाबू? पछा के घर, कहकर सतीश ज़रूरी सामान खरीदने के लिए उसे रुपए देकर स्वयं स्कूल चला गया। बिहारी बहुत खुश था। उसका घर मिदनापुर ज़िले में था। पश्चिम का मुँह उसने आज तक नहीं देखा था। उसी पश्चिम की ओर आज रवाना होना है। उसने तुरंत शोरगुल करते हुए बांधना छानना शुरू कर दिया। पांडे ने आकर खाने के लिए कहा। बिहारी ने हँसते हुए कहा, पांडे जी, तुम जाकर खा लो। मेरा खाना एक तरफ़ ढक के रख दो। समय मिलने पर देखा जाएगा। अभी तो मुझे मरने की भी फुर्सत नहीं है। पांडे जी समझकर चले गए। शेष बातें समझ भी नहीं पाए। ना समझने की ज़रूरत ही समझी। हाथ का पूरा काम कर बिहारी चला गया। बाज़ार जाना होगा। इसके अलावा पहले वाले बासे के चक्रवर्ती को भी यह संवाद देना चाहिए। सावित्री का ख्याल तो उसने उसी दिन घृणा के साथ हटा दिया था। आज भी उसे मन में जगह न दे सका। आज सुबह से ही सतीश के सिर में भारीपन था। बारह बजे के बाद वह बाकायदा बुखार लेकर बासे में लौटा। बिहारी घर में था नहीं। वह लगभग तीन बजे चीज़ों की एक गठरी सिर पर लेकर लौटा और बिल्कुल बैठ गया। इन दिनों चारों ओर इन्फ्लुएंजा फैला हुआ था। इस बात की याद आते ही सतीश को भय लगा। दूसरे दिन ज्वर और दर्द दोनों बढ़ गए। संध्या के बाद सतीश ने चिंतित मुख बिहारी से कहा, बुखार ने यदि जल्दी न छोड़ा तो तू अकेले कैसे संभाल पाएगा? बिहारी आँखों में आँसू भरे हुए बोला, डर की क्या बात है बाबू?
सतीश थोड़ी देर चुप रहकर बोला, एक बार उसे यही सोच रहा हूँ बिहारी, एक बार सावित्री को खबर देना ठीक ना होगा। जान पड़ता है डॉक्टर को भी बुलाना होगा। किसी कारण सावित्री को बुलाने की जरा भी इच्छा बिहारी को नहीं थी, किंतु उसने अपने मन का भाव दबाकर कहा अच्छा जाता हूँ। तब से सतीश कान लगाए रहा, जैसे उसके ज्वर की यंत्रणा अपने आप कम हो गई हो। लगभग दो घंटे बाद बिहारी अकेले लौट आया। सतीश भयपूर्वक उसे देखता रहा। बिहारी ने कहा, वह घर पर नहीं है बाबू। घर पर नहीं है? पर तुम उस बासे में एक बार क्यों नहीं गए? बिहारी ने कहा, अब वह उस बासे में भी नहीं जाती। तीन चार दिन से घर भी नहीं लौटी। कोई जानता नहीं कि कहाँ गई है। उसकी मौसी भी नहीं जानती। नहीं, उसे भी बताकर नहीं जाती। सतीश चुप हो रहा। बिहारी किसी तरह आँखों के आँसू रोककर बाहर आ खड़ा हुआ। सावित्री का जो इतिहास वह उसकी मौसी के पास सुन आया है और जिस बात में वह खुद भी निसंशय विश्वास करता है, किसी तरह भी उसे वह रुग्ण आदमी के सामने उच्चारण न कर सका। दूसरे दिन डॉक्टर आकर दवा दे गए। सतीश ने दवा की शीशी हाथ में लेकर खिड़की के बाहर फेंक दी। यह देखकर बिहारी एक बार और आँसू रोककर सावित्री की खोज में बाहर निकल गया। मोक्षदा खाना बना रही थी। बिहारी ने पूछा, क्या आज भी नहीं है? मोक्षदा ने हाथ चमकाकर और आँख मुँह लाल कर कहा, नहीं बेटा, नहीं, कितनी बार तुमसे कहूँ, अब वह नहीं आएगी। जब बुरे दिन थे तब मैं मौसी थी, इस समय तो उसके अच्छे दिन हैं। बासे में लौटकर बिहारी ने मृदु स्वर में बताया, आज भी सावित्री लौटी नहीं है। दो दिन बाद दवा ना खाने पर भी सतीश का बुखार छूट गया। वह भात खाकर सुस्त होकर उठ बैठा। बिहारी को पुकार कर कहा, और रुकना ठीक नहीं, आज ही रवाना हो जाना चाहिए। और उसी दिन सतीश कलकत्ता छोड़कर चला गया।
उपेंद्र ने सतीश के दुबले सूखे मुंह की ओर देखकर कहा, भैया, क्या यही डॉक्टरी सीखने का नमूना है? सतीश ने हंसकर कहा, है तो ना उपेंद्रा। उपेंद्र ने आश्चर्यान्वित होकर पूछा, हुआ क्या रे? सतीश ने लज्जित होकर कहा, डॉक्टरी हमारे लिए सह्य नहीं हुई उपेंद्रा। कुछ देर तक सतीश के ऊंचे शरीर को स्निग्ध दृष्टि से देखने रहने के बाद उपेंद्र ने कहा, ठीक ही हुआ, पढ़ाई में न जाने कितनी अनर्थकारी जीव हत्या करता, उसके पाप से भगवान ने तुझे बचा लिया। महीने भर बाद एक दिन उपेंद्र ने सतीश को बुलाकर कहा, मेरे साथ तुझे एक बार कलकत्ता चलना होगा सतीश। सतीश हाथ जोड़कर बोला, उपेंद्र ऐसा हुक्म ना दो, कलकत्ता बड़ा शहर है, चमत्कारिक स्थान है, सब कुछ ठीक, किंतु मुझे वहां चलने के लिए ना कहो। बात सतीश ने परिहास में लपेट कर कही थी, किंतु वह छलना उसकी दबाई हुई व्यथा को तभी रखने में समर्थ ना हो सकी। उसकी नकली हंसी वेदना की विकृति से इस प्रकार रूपांतरित होकर प्रकट हुई कि उपेंद्र आश्चर्य से उसके मुंह की ओर देखते ही रह गए। उन्हें निश्चित रूप से मालूम पड़ गया कि सतीश वहां कुछ न कुछ कर आया है और उसे उनसे छिपा रहा है। क्षण भर बाद बोले, तब रहने दे सतीश, तेरा शरीर भी अच्छा नहीं है, मैं अकेले ही चला जाऊंगा। उपेंद्र के मन के भाव का अनुमान कर सतीश ने कुंठित होकर प्रश्न किया, कब जाएंगे उपेंद्र? आज ही। आज ही? अच्छा चलिए, मैं भी चलता हूं। इतना कहकर और अचानक राजी होकर सतीश घर लौट आया। वह क्षण भर में ही कलकत्ता के लिए अधीर हो उठा। बिहारी से कहा, एक बार फिर सामान बांध ले, कलकत्ता जाना होगा। बिहारी ने चिंतित मुंह से पूछा, कब बाबू? सतीश ने हंसते हुए कहा, कब क्या रे, आज ही रात की ट्रेन से। अच्छा, कहकर बिहारी मुंह लटकाए हुए चला गया। सतीश उसके अप्रसन्न मुंह को देखकर मन ही मन बोला, बिहारी को यहां तो कुछ कामकाज है नहीं, इसलिए वहां खटने के भय से नहीं जाना चाहता। किंतु अंतर्यामी जानते हैं कि सतीश बूढ़े के मन की बात बिल्कुल ही समझ नहीं सका। इसके पहले एक दिन सतीश ने बात बात में बिहारी से कहा था, अच्छा बिहारी, अब तक तो सावित्री निश्चय ही लौट आई होगी, किंतु उस समय कहाँ गई थी बता सकते हो?
बिहारी ने थोड़े में ही कह दिया था, नहीं बाबू। बोलता तो वह कितनी ही बातें कह सकता था। किंतु एक दिन सावित्री के मुँह पर वह अपने पुरुषत्व का अहंकार जताकर चला आया था। उस गर्व को वह किसी प्रकार दबा नहीं सका। जिस दिन कलकत्ता से घर लौटकर सतीश ने अपने घर में कदम रखते ही हाथ जोड़ आर्द्र कंठ से कहा था, भगवान, तुम जो कुछ करोगे, अच्छे के लिए ही करोगे। उस दिन सृष्टिकर्ता के किस विशेष कार्य का स्मरण कर उसने इतने बड़े धन्यवाद का उच्चारण किया था, शायद पूछने पर वह इसे ना कह सकता। फिर भी कितने बड़े संकट के मुँह से वह निरापद लौट आ सका है। कितने बड़े दुष्छेद्य जाल को वह कितनी सरलता से तोड़कर बाहर आ खड़ा हुआ है, यह तो वह निश्चित रूप से जानता था और इस सौभाग्य को वह कृतज्ञता पूर्वक ही ग्रहण करना चाहता था। किंतु उसका भीतर सोया हुआ अबोध मन उस ओर नज़र तक नहीं डालता और पड़ा पड़ा रात दिन एक ही रूप में रोते हुए बिताता है। फिर भी यत्न करके वह पहले की तरह ही अपने बचपन के बंधु बांधव, थिएटर, गाने बजाने, अखाड़े इत्यादि में मिलता जुलता है। किंतु किसी तरह पहले की तरह नहीं मिल पाता, बल्कि जो घर में गृहिणी के साथ कलह करके बाहर का काम पूरा करके नहीं आते हैं, उन्हीं की तरह वह छिद्रान्वेषी और असहिष्णु होकर बिना विचारे सभी को डंक मारता फिरता था। इस तरह जब वह दिन बिता रहा था, तभी बीच में कलकत्ता जाने का आह्वान सुनकर उसकी विद्रोही गृहलक्ष्मी धूली शैया छोड़कर उठ बैठी एवं भविष्य के बुरे भले के प्रति भ्रूक्षेप किए बिना यात्रा करने को पाँव बढ़ाकर आ खड़ी हुई। उसी रात को सतीश और उपेंद्र कलकत्ता जाने के लिए मेलगाड़ी के एक सेकंड क्लास डिब्बे में जा बैठे। सीटी देकर गाड़ी के छूट जाने पर उपेंद्र खिड़की से मुँह हटाकर बिस्तरे पर सो गए, किंतु सतीश खिड़की के बाहर ही देखता रहा। मेल ट्रेन सब स्टेशनों पर नहीं रुकती। वह प्रदेश, नद नदी, गाँव, पथ सबको पार करती, हू हू आवाज़ करती दौड़ी चली जा रही थी और उस तेज चाल के परिणाम स्वरूप कदाचित निसंग निकटवर्ती पेड़ पौधे क्षण क्षण भर में अदृश्य होते चले जा रहे थे।
दिगंत में वृक्षों की पंक्ति और बसवारियाँ अंधेरा कर रही थी और उन्हीं के नीचे नदी के वक्रांश में शुभ्र जल रेखा खिड़की के नीचे शीशे के भीतर से दिखाई पड़ रही थी। बाहर वृक्ष, गुल्म तथा लाइन के बगल में सूखी सनई सब पर उदास चांदनी फैल रही थी। सतीश की आँखों में जल भर आया। इस रास्ते वह ना जाने कितनी बार आया है, गया है, और इस निस्तब्ध शांत प्रकृति को कितनी ही बार वह ऐसी ही मलिन चांदनी के प्रकाश में देख गया है। किंतु और किसी दिन उसकी आँखों में ये सब चीज़ें इस प्रकार आई नहीं हैं। उसके मन में होने लगा कि सभी कुछ विच्छिन्न, निर्लिप्त और मृत है। कोई किसी के लिए व्याकुल नहीं है। कोई किसी के मुँह की ओर देखकर उससे अपेक्षा नहीं करता। सभी स्थिर हैं, सभी उद्वेगहीन हैं, सब अपने अपने में पूर्ण हैं। इस निर्विकार उदासीन धरती की ओर देखने में उसे क्लेश होने लगा। वह आँखें मूंद कर बेंच के ऊपर चित्त सो गया। किंतु थोड़ी देर बाद उठा और ट्रंक खोलकर शहनाई बाहर निकाली। फिर उपेंद्र को लक्ष्य कर धीरे धीरे कहा, गाड़ी की आवाज़ से यदि तुम्हारी नींद में व्याघात नहीं होता तो वंशी के शब्दों से भी नहीं होगा। मैं तो सो सकता नहीं। इतना कहकर वह फिर एक बार खिड़की के पास खिसक आया और बैठकर बाहर की ओर देखते हुए वंशी में फूंक मारी। उपेंद्र में कुछ हरकत नहीं हुई। भगवान ने सतीश को गाने के लिए गला और बजाने के लिए हाथ दिए थे। इस ओर उन्होंने कृपणता नहीं की थी। बचपन से ही शुरू करके इस विद्या में उसने निपुणता प्राप्त की थी और शिक्षा कहने से जो कुछ समझ में आता है, उसी तरह उसने इसे सीखा था। सतीश वंशी बजाने लगा। उस शुद्ध, सुंदर, अनिवर्चनीय संगीत सृष्टि को समझने वाला कोई था नहीं। केवल बाहर के आकाश में खंड चंद्रमा उसका अनुसरण करता, भागता चलने लगा और धरती के ऊपर फैली सुप्त ज्योत्सना की नींद टूट गई। क्रमशः जब गाड़ी की गति कुछ मंद हो गई और मालूम पड़ा कि स्टेशन पास आ गया है, तब उसने वंशी उठाकर रख दी।
उपेंद्र उठकर बैठ गए और कहने लगे, नहीं, यदि सीखना ही होगा तो शहनाई बजाना सीखूँगा। उस दिन तुम्हारा सितार सुनकर व्यर्थ ही एक सितार खरीद लिया, पैसा मिट्टी में मिल गया। सतीश ने हंसकर कहा, कृपा करो उपेंद्रा, ऐसा कहकर शहनाई न खरीदना। घर में बैठे हुए उस बाजे को सीखने की चेष्टा करने पर पढ़ाई करने वाले लोग वहां ठहर न पाएंगे। उपेंद्र जरा भी न झेप कर बोले, नहीं, सीखूंगा तो तुम्हारे ही घर बैठकर सीखूंगा। इतनी बात करके दोनों हंस पड़े। दूसरे दिन काफी देर बाद गाड़ी हावड़ा स्टेशन पर आ खड़ी हुई। तब उपेंद्र ने पूछा, तू कहाँ जाएगा रे? सतीश आश्चर्य में भरकर बोला, यह कैसी बात है, तुम्हारे ही साथ? क्या तुझे कहीं जाने का ठिकाना नहीं है? हो भी तो तुम। इस बारे में और कोई बात नहीं हुई। स्टेशन पर उतरते ही विलायती पोशाक पहने एक बंगाली साहब ने उपेंद्र का हाथ पकड़ लिया। यह थे उपेंद्र के बाल्य बंधु ज्योतिष राय बैरिस्टर। तार पाकर लेने आए थे। बाहर उनकी गाड़ी खड़ी थी। थोड़ा बहुत जो सामान साथ में था कुली द्वारा गाड़ी की छत पर चढ़ा दिए जाने के बाद तीनों आदमी भीतर जा बैठे। बिहारी कोच बॉक्स पर बैठ गया। कोचवान ने गाड़ी हाँक दी। बहुत देर बाद अनेक रास्तों और गलियों को पार कर गाड़ी एक बहुत बड़े मकान के सामने आ खड़ी हुई। तीनों आदमी उतर पड़े। शाम होने में ज्यादा देर नहीं है। उपेंद्र और सतीश पथरिया घाट की एक बड़ी सकरी गली की मोड़ पर आकर खड़े हो गए। उपेंद्र ने कहा, निश्चित रूप से यही गली मालूम पड़ती है। सतीश ने संदेह प्रकट किया, इसके अंदर नहीं होगा, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। टूटी दीवार पर टिन लगा है, बहुत संभव है इस पर कभी गली का नाम अंकित रहा होगा। अब वह पढ़ा नहीं जाता। सतीश ने कहा, अच्छी तरह जाने बिना इसमें प्रवेश करना मुश्किल है। यह पाताल में जाने की सुरंग भी हो सकती है। उपेंद्र हंसते हुए बोले, तब तू यहीं प्रहरी बनकर खड़ा रहे, मैं अंदर जाकर देख आता हूं। सतीश ने पहले रोकने की कोशिश की, बाद में उपेंद्र के पीछे पीछे चलता हुआ बोला, उपेंद्र, हमारे जैसे फिरंतु लोग भी इन सब स्थानों में शाम के बाद आने का साहस नहीं करते। आपके अंदर बड़ा साहस है।
उपेंद्र हंसकर बोले, क्या फिरंतुओं में भद्रजनों की अपेक्षा ज़्यादा साहस होता है सतीश? दुष्कर्म करने की क्षमता को साहस नहीं कहते। सतीश ने उनकी बात का प्रतिवाद नहीं किया और बड़ी सावधानी से रास्ते को देखता हुआ चलने लगा। पाँव के नीचे ही दुर्गंध और कीचड़ से भरी नाली थी। क्षीण दृष्टि सतीश के उसमें गिर पड़ने की पूरी आशंका थी। एक जगह जाकर गली बहुत ज़्यादा सक्रिय हो गई और अंधेरा गाढ़ा हो गया। सतीश ने पीछे से उपेंद्र के कुर्ते की खूंट पकड़ ली। उपेंद्रा, क्या इसी रात में मरना है? उपेंद्रा हंसकर बोले, अब इतनी देर बाद मुझे ठीक याद आ गया। एक और मकान के बाद ही तेरह नंबर का मकान है। प्राय आठ साल पहले सिर्फ़ एक दिन यहाँ आया था, इसलिए पहले पहचान नहीं सका। अब पहचान गया, यह रहा रास्ता। सतीश को विश्वास नहीं हुआ, बोला, रास्ता तो है, किंतु आपके हमारे लिए नहीं। जिन लोगों के लिए विशेष रूप से इस रास्ते की सृष्टि हुई है, उनमें से किसी के साथ शरीर की भिड़ंत हो जाने पर इस रात में स्नान करके मरना होगा। इस समय तो लौट ही चलिए। उपेंद्र ने कुछ जवाब नहीं दिया और सतीश का हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए चल पड़े तथा थोड़ा और आगे जाकर एक मकान के सामने खड़े हो गए। बोले, तू सिगरेट पी ले, तेरी जेब में दिया सलाई है, एक बार जरा जला तो देख लूँ यह कितने नंबर का मकान है। सतीश ने दिया सलाई जलाकर रोशनी की और अच्छी तरह मकान का नंबर देखने के बाद कहा, ठीक ठीक पढ़ा तो नहीं जाता, किंतु चौखट पर खड़िया से तेरह नंबर लिखा हुआ है। जान पड़ता है आपकी बात ही ठीक है, किंतु मैं पूछता हूँ कि घर का नंबर चाहे तेरह हो या तिरपन हो, ऐसी जगह में आपको क्या काम हो सकता है? उपेंद्र उत्तर न देकर पुकारने लगे, हारान दादा, ओ हारान दादा। ऊपर नीचे पास में दूर सर्वत्र अंधेरा है, कहीं कोई शब्द नहीं। सतीश डर गया। उपेंद्र फिर पुकारने लगे। बहुत देर बाद ऊपर की खिड़की को थोड़ा खोलकर स्त्री कंठ सुनाई पड़ा, कौन है? उपेंद्र ने कहा, दरवाज़ा खोलने के लिए कह दीजिए। हारानदा कहाँ है?
जरा खड़े रहिए, खोलती हूँ। क्षण भर बाद ही दरवाज़ा खुलने की आवाज़ के साथ हल्की रोशनी की रेखा रास्ते के ऊपर पड़ी। उपेंद्र दरवाज़ा ठेलकर चौखट के ऊपर खड़े होकर स्तंभित से रह गए। वह औरत मिट्टी के तेल का दीपक लिए एक ओर खड़ी है। थोड़े से आंचल के हट जाने से सिर के ऊपर यत्नपूर्वक बनाए हुए जूड़े का एक हिस्सा दिखाई पड़ रहा है। यह भी दिखाई पड़ा कि उसका एक भी बाल स्थान भ्रष्ट नहीं है। अत्यंत सुंदर मुँह के ऊपर हाथ की रोशनी पड़ने से दोनों भवों के बीच की कांच की टिकुली चमक चमक उठती है। और कुछ झुके हुए नयनों से जो बिजली का प्रवाह टूट पड़ा, चारों ओर के निबिड़ अंधकार में उसकी अपूर्व ज्योति थोड़ी देर के लिए दोनों को ही विभ्रम में डाल गई। सतीश ने स्पष्ट देखा कि ओष्टाधर की हँसी की रेखा बाधा पाकर बार बार लौट जा रही है। उसने उपेंद्र के शरीर को ठेस दी। उपेंद्र चकित हो कुछ परेशान से बोल उठे, हारांदा कहाँ है? स्त्री बोली, वह ऊपर है, उठ बैठ नहीं सकते। माँ भी आज सात आठ दिन से खाट पर पड़ी हुई है। सारे घर में केवल मैं चंगी हूँ। आप उपेंद्र बाबू हैं ना? हमने आशा की थी कि आप कल आएँगे, इसलिए तैयार न थी। रसोई घर में रहने पर वहाँ तक आवाज़ सुनाई नहीं पड़ती, इसलिए कई बार पुकारना पड़ता है। ऊपर आइए, यहाँ बड़ी ठंड है। इतना कहकर ऊपर रास्ता दिखाती हुई वह सीढ़ी चढ़ने लगी। दो तीन कदम चढ़कर मुँह फिराकर हाथ की रोशनी नीचे करके बोली, सावधानी से चढ़िए, कई जगह सीढ़ियाँ टूटी हुई हैं। उसकी यह आशंका निर्मूल नहीं थी। यह देखते ही दोनों समझ गए और सावधान होकर ऊपर चढ़ने लगे। कोठे वाला घर है। पहले ऊपर की मंजिल में चार पाँच कमरे थे। उनमें से दो तो बिल्कुल गिर गए हैं और एक के आगामी वर्षा की ऋतु में गिर जाने की संभावना जान पड़ती है। शेष जो तीन कमरे बच गए हैं, उनमें से सामने के कमरे में तीनों प्राणियों ने प्रवेश किया। प्रवेश करते ही समझ में आ गया कि यह अत्यंत अनधिकार प्रवेश हुआ है। चूहों का दल जीर्ण एवं पुरातन तथा अव्यवहारिक शैया पर से कूदकर सारे घर में मनमाने ढंग पर घूमने लगा और असमय ही रोशनी और आदमियों के आ जाने से चे चे कर उठा।
सारे कमरे में टूटे फूटे टेबल और कुर्सियाँ फैली हैं। कहीं टूटे काठ के ट्रंक रखे हैं, कहीं टूटे टिन के डिब्बे पड़े हैं, कहीं खाली शीशियाँ और बोतलें रखी हैं, तथा कहीं पुराने दिनों की सजावट की बहुत सी चीज़ें टूटी फूटी पड़ी हैं। उसी कमरे में एक किनारे पर तख्त रखा है, उसी पर एक और गद्दी, तोशक, तकिए हटा दिए गए हैं और एक हिस्से पर चटाई बिछी हुई है। यह अतिथियों के बैठने के लिए है। उस स्त्री ने मिट्टी के तेल का दिया फर्श पर रखकर कहा, जरा प्रतीक्षा कीजिए, मैं खबर देती हूँ। इतना कहकर कमरे से उसके बाहर जाते ही सतीश जूता तक अतिथियों के आसन पर रखकर खड़ा हो गया। उपेंद्र डर कर बोले, यह क्या बात है? सतीश फुसफुसाते हुए गरज उठा, पहले जान बचानी होगी, उसके बाद ही भद्रता की रक्षा का ख्याल करना होगा। देखते नहीं है कि पैर के पास रोशनी देख सब कीड़े मकोड़े चले आ रहे हैं। सतीश ने जिस तरह का भय बताया उसके लिए विचार करें या तर्क करने का और कोई अवसर नहीं था। उपेंद्र भी कूदकर खड़े हो गए। तख्त पर स्थानाभाव होने के कारण अब दोनों ठेलम ठेल कर रहे थे। तभी वह औरत लौट आई और किवाड़ के सामने खड़ी होकर खिलखिला उठी। ये लोग डर रहे हैं, इसे उसने समझ लिया। बोली, यह मेरे ससुर की बैठक है, आप लोग अमर्यादा कर रहे हैं। उपेंद्र झेप कर तुरंत ही उतर पड़े और सतीश पर बहुत खींचकर बड़बड़ाने लगे, परंतु सतीश नहीं उतरा। हाँ, विनयपूर्वक बोला, भय क्या अकारण है उपेंद्र? हमारी विद्या में चाणक्य के श्लोकों की ज्यादा जानकारी नहीं होती, किंतु इतना तो मैंने सीखा ही है कि आत्मरक्षा वस्तुतः ही श्रेष्ठ धर्म है। फिर उस स्त्री की तरफ देखता हुआ बोला, अच्छा आप ही बताइए कि आत्मरक्षा के लिए एक निरापद जगह देख लेने में क्या कोई अन्याय हुआ है? आपके ससुर की बैठक के प्रति असम्मान दिखाने की शक्ति हम में नहीं है, वरन यथेष्ट सम्मान के साथ ही आपके आश्रित प्रज्ञापुंज का मार्ग छोड़कर जरा सी जगह में दोनों जने खड़े हैं। तीनों जने हंस पड़े। उनके परिहास ने इस दरिद्र गृहलक्ष्मी को व्यथित नहीं किया, वरन उसके अंदर जो सरलता और संवेदना छिपी हुई थी उसे यह तरुणी सहज ही ग्रहण कर सकी थी। उसके हास्य से उज्जवल मुख पर इसकी स्पष्ट अभिव्यक्ति देख उपेंद्र ने अपने मन में बड़े संतोष का अनुभव किया। उसके मुंह की ओर देखकर मृदु हंसी हंसते हुए बोले, प्रज्ञापुंज आपके सामने उसके ऊपर अत्याचार करने का साहस नहीं करेगा। मैं समझता हूं कि अब यह नीचे उतर आ सकता है।
निश्चय ही, कहकर मिट्टी के तेल का दिया हाथ में लेकर बहू सतीश की ओर देखती हुई भुवन मोहिनी हँसी हंसकर बोली, अब निर्भय होकर राजा के दर्शन के लिए चलिए। इस हास परिहास से अपरिचितों का दूरत्व बिल्कुल कम हो गया और तीनों प्राणी प्रफुल्ल मुख कमरे से बाहर हो गए। राजदर्शन के इच्छुक उपेंद्र और सतीश एक ओर कमरे में प्रवेश करते ही सिहर कर स्तब्ध खड़े रह गए। क्रुद्ध गुरु की डांट खाकर हँसते हुए शिशु छात्रों के मुख का भाव जैसे बदल जाता है। इन दोनों प्राणियों के मुँह की हँसी उसी प्रकार एक क्षण में काली पड़ गई। क्षण भर में उस लांछित भाव को दूर करके उपेंद्र कुछ दूर पर रखी शैया के पास चले गए और पुकारा, हारान दादा। हारान निर्जीव की भांति पड़े हुए थे, अस्फुट स्वर में बोले, आओ भाई, आओ, अब उठकर बैठ नहीं सकता, तुमको भी कष्ट दिया। इतना कहते कहते वह हाँफ उठे। उपेंद्र धप से बिछौने के किनारे बैठ गए। उनकी दोनों आँखें छलछला उठी और उनकी समस्त छाती को हिलाकर एक अदम्य उच्छ्वास गले में भर उठा। उन्होंने कुछ कहने का साहस नहीं किया। दांत पर दांत दबाकर कठोर होकर बैठे रहे। उधर सतीश एक बड़े काठ के संदूक के ऊपर सूखा मुख लिए बैठा रहा। मैली और सैकड़ों स्थानों से छिन्न भिन्न शैया के सिरहाने एक मिट्टी का दिया टिमटिमा रहा था। कमरे में और कोई प्रकाश नहीं था। बस उतना ही प्रकाश रक्तहीन, पीले, ठंडे मुँह पर लिए हारान की जीवंत मृतदेह शैया पर पड़ी हुई है। सूर्य की गर्मी और आकाश की वायु से सदा वंचित इस कमरे के हाड़ मास में जो जीर्णता और अंधकार पलता एवं पुष्ट होता रहा है, वह शीत की रात में धुंधली रोशनी में उसकी सारी दीवारों से कोड़ की तरह फूट फूट कर निकल रहा है। रात दिन बंद इस घर की रुद्ध दूषित वायु आत्महत्या करने वाले के मुँह से निकलते विषैले फन की तरह गृहस्वामी के कंठ को जैसे हर समय बंद किए हुए है। दरवाजे पर मृत्युदूत पहरा दे रहे हैं। चारों ओर देखकर सतीश बार बार सिहर उठा। उसके मन में होने लगा कि वह चिल्लाकर, भागकर झट से रास्ते पर पहुँच जाए, तभी बच सकता है। यहाँ मनुष्य का जीवन कैसे बचा रह सकता है?
थोड़ी ही दूर पर बहू खड़ी थी। उसकी ओर उसने एक बार देखा तो जैसे उसका भय कुछ और बढ़ गया। उसका वह अतुल रूप कहाँ चला गया? उसकी वह हँसी कहाँ चली गई? उसकी आँखों के सामने मानो प्रेत लोक का कोई पिशाच आ खड़ा हुआ। वह सोचने लगा कि इसके स्वामी इस प्रकार पड़े हैं, फिर भी वह हंसती है, परिहास में शामिल होती है, केश कलाप करती है, श्रृंगार करना नहीं भूलती, टिकली लगाती है। क्षण भर के लिए संपूर्ण नारी जाति के प्रति उसका मन घृणा से भर गया। इसी समय हारान ने पुकारा, माँ जानती है कि उपेन आए हैं। बहू पास आई और झुककर धीरे धीरे बोली, माँ सो गई है। डॉक्टर कह गए हैं कि नींद आने पर उन्हें जगाया न जाए। हारान मुँह बिगाड़कर चिल्ला उठे, चूल्हे में जाए डॉक्टर, तुम जाकर कह दो उन्हें। उपेन पास ही बैठे होने के कारण सब सुन रहे थे। वह परेशान होकर बोले, आज रात को उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं है हारान, कल सुबह बता देने से भी काम चल जाएगा। उपेन समझ गए कि निरंतर रोग का कष्ट भोगने के कारण हारान बहुत चिड़चिड़े हो उठे हैं। इसीलिए इस निरपराधिनी सेवापरायण बहू के तिरस्कार से व्यथा का अनुभव कर सांत्वनापूर्ण संकेत के लिए उन्होंने उसके मुँह की ओर देखा, परंतु कुछ भी दिखाई न पड़ा। किरणमयी के झुके हुए मुँह पर दीपक की रोशनी पड़ नहीं रही थी। क्षण भर ही लगा, इसके बाद ही क्रुद्ध वधु तेज़ी के साथ कमरे के बाहर चली गई। उपेंद्र दुखी होकर बैठे रहे और हारान पहले की तरह हांफने लगे। निस्तब्ध कमरा सतीश के लिए और भी भीषण हो उठा। थोड़ी देर बाद ही हारान ने हाथ बढ़ाकर उपेंद्र को स्पर्श किया और उन्हें पास आने का इशारा करके बड़े ही क्षीण स्वर में पूछा, सात आठ साल बाद देख रहा हूँ, इस बीच क्या तुम एक बार भी इधर नहीं आए? इस बीच बहुत बार उपेंद्र को इस तरफ़ आना पड़ा था, किंतु वह इसे स्वीकार न कर सके। बोले, बीमारी क्या है हारानदा? हारान ने कहा, ज्वर और खांसी है। इस समय उस विषय में बात करने का अवसर नहीं है। सब कुछ खत्म हो चुका है। उस ओर संदूक के ऊपर बैठे सतीश ने मन ही मन हुंकारी भर दी। हारान ने फिर कहा, मुझे भी तुम्हारी याद नहीं आई। अगर समय पर तुम्हारा ख्याल आया होता तो काम बन गया होता।
कुछ देर तक चुप रहकर स्वयं ही कहने लगे, फिर काम और क्या होता? वह सब बातें जाने दो। एक काम कर दो भाई, हमारा दो हज़ार रुपये का जीवन बीमा है और है या टूटा फूटा घर। तुम वकील हो, इसे लिखवा पढ़ा दो। ऐसा कर दो कि सब कुछ तुम्हारी देख रेख में हो। उसके बाद तुम और मेरी बूढ़ी माँ रह जाती हैं। उपेन ने कहा, और तुम्हारी स्त्री? मेरी स्त्री किरण? हाँ, वो तो है ही। उसके माँ बाप कोई जीवित नहीं है। उसे भी देखना। उपेंद्र एक टक उस रोगी सूखे मुँह की ओर देखते हुए सोचने लगे। सतीश ने जेब से घड़ी निकालकर देखी और उठ खड़ा हुआ। बोला, उपेंद्र दादा, रात के दस बज गए हैं, उधर लोग परेशान हो रहे होंगे। हारान ने उधर नज़र उठाकर देखा, पूछा, यह कौन है उपेन? मेरा भाई है, हम साथ ही कलकत्ता आए हैं। इस समय जाता हूँ हारांदा, कल सवेरे फिर आऊँगा। नहीं, कल नहीं, कागज़ पत्र पूरी तरह तैयार करके परसों आना। जो कुछ मुझे कहना होगा या जो कुछ तुम्हें मुझसे कहना होगा, उसी दिन बात होगी। इस समय ठहरे कहाँ हो? शहर के उस किनारे पर मेरे एक मित्र रहते हैं, वहीं ठहरा हूँ। उनके जाने को तैयार होने पर हारान ने पुकारा, किरण? उपेन ने तुरंत ही रोक कर कहा, रहने दो हारानदा। सतीश की जेब में दिया सलाई है, हम लोग खुद चले जाएँगे, वह काम में लगी होंगी। उसके जवाब में हारान ने न जाने क्या कहा, जो सुनाई नहीं पड़ा। सतीश को किवाड़ खोलते ही ऐसा लगा कि कोई तेज़ी के साथ उधर से चला गया। वह भयपूर्वक पीछे हटकर खड़ा हो गया। उपेन ने पूछा, क्या है सतीश? कुछ नहीं, आप आइए, कहकर वह उपेन का हाथ पकड़कर बाहर आ खड़ा हुआ। कैसा घना अंधेरा है। एक तो कृष्ण पक्ष के आकाश में बादल छाए हुए हैं, उसके ऊपर चारों ओर बने हुए बड़े बड़े मकानों ने उस अंधेरे को मानो पकड़ लाकर इस खुले टूटे बरामदे में एकत्र कर दिया है। दोनों जने अंदाज से जब किसी तरह सीढ़ियों के पास पहुँचे तो देखा कि नीचे वही मिट्टी के तेल का दिया रखे हुए किरणमयी स्थिर होकर बैठी हुई है। उनके आते ही उठकर बोली, रोशनी दिखा रही हूँ, सावधानी से नीचे उतर जाइए। आप ही लोगों के लिए यहाँ बैठी हुई हूँ।
इस अंधेरी ठंडी रात में, इस दुरंत शिशर के बीच, भीगी मिट्टी के ऊपर अकेली बहू को उनकी ही प्रतीक्षा में बैठे देख और उसके शीघ्र ही आने वाले वैधव्य की बात स्मरण कर उपेंद्र की आंखों में आंसू आ गए। सदर दरवाजे के किवाड़ तब भी बंद नहीं थे। नीचे उतरकर सतीश झट गली के बीच आ खड़ा हुआ, किंतु उपेंद्र पीछे की तरफ से बाधा पाकर फिर कर खड़े हो गए। किरणमयी अपनी दोनों करुणा भरी तीखी आंखें उनके मुंह पर डालकर एक विशेष भंगिमा में खड़ी है। थोड़ी देर के लिए उपेंद्र हतबुद्धि की भांति निश्चल हो गए। किरण ने पूछा, उपेंद्र बाबू, आप हमारे कौन हैं? ऐसे अद्भुत प्रश्न का कोई उत्तर उपेंद्र सोच नहीं सके। उसने फिर से समझाकर कहा, आप क्या मेरे पति के आत्मीय हैं? मैं इतने दिन से इस घर में हूं, किंतु किसी दिन आपका नाम उनके मुंह से नहीं सुना। सिर्फ जिस दिन आपको पत्र लिखा गया उसी दिन आपका नाम सुना, इसलिए पूछ रही हूं। बाहर से सतीश ने पुकारा, उपेंद्र आओ ना। उपेंद्र ने कहा, नहीं, आत्मीय तो नहीं हूं, किंतु खास मित्र जरूर हूं। पिताजी जब नोआखाली में रहते थे तब हारांदा के पिता भी वहीं सरकारी स्कूल में अध्यापन का काम करते थे। मुझे भी घर पर पढ़ाते थे। हारांदा और मैं बहुत दिनों तक एक साथ पढ़ते रहे। किरणमयी ने कुछ हंसकर कहा, बस यही, इसीलिए लिख पढ़ कराया जा रहा है। अच्छा उपेन बाबू, आप सब कुछ अपने नाम लिखा लेंगे। देर होती देख सतीश सिर उधर करके देखने लगा। उसने चट से जवाब दिया, इसी तरह की बात तो तय हुई है। हारान के कमरे से बाहर निकलते समय कौन तेजी से बाहर निकल गया है, इसे वह पहले ही समझ गया था। बहू ने उसकी ओर घूमकर ताकते हुए कहा, अच्छा आप भी मौजूद हैं, अच्छी बात है, ठीक बात है। इतने दिनों तक कितना भी कष्ट रहा हो, किंतु दोनों समय दो मुट्ठी अन्न तो जुट ही जाता था। अब रास्ते में खड़ा होना होगा। वही होने दो, अब ही सब हिस्से अपने नाम करा ले। उपेंद्र स्तंभित हो उठे। सतीश ने जवाब दिया, जिसकी चीज है वह यदि दे जाता है तो किसी के लिए कुछ कहने की बात नहीं रह जाती है। किरणमयी की दोनों आंखें आग सी जल उठी। बोली, मेरे लिए तो है, मरण काल में मति नष्ट हो जाती है। मेरे पति को वैसा ही हुआ है, किंतु आप लोग लिखा लेने वाले कौन होते हैं?
सतीश जरा भी कुंठित ना होकर तुरंत बोल उठा, वह मैं नहीं जानता, किंतु मेरे अंतर्यामी यह मानते हैं कि हारान बाबू में आज भी बुद्धि है। किरणमयी ने बड़े विद्रूप स्वर में जवाब दिया, कैसी आश्चर्यमयी युक्ति है। लोग कहते हैं, पर जाने दो लोगों की बात। फिर उपेंद्र को लक्ष्य कर बोली, किंतु मैं ये बात पूछती हूँ, मैं कैसे जानूं कि आगे यह मुझे रास्ते पर नहीं बिठाएँगे? कैसे विश्वास करूँ कि यह धोखा न देंगे? इतनी बड़ी चोट उपेंद्र को भी असह्य हो उठी। वह कुछ कहने जा रहे थे, किंतु उसे ना कहकर और चुप रहकर अपने को संभालने लगे। सतीश ने मीठे स्वर में कहा, भाभी जी, आपके लिए यह जानना ज़रूरी नहीं है। किरणमयी भी तुरंत जवाब न दे सकी। इस व्यंग भरे आत्मीय संबोधन की स्पर्धा में वह अवाक हो उठी है। कुछ देर तक देखते रहने के बाद उसने कहा, भाभी जी, आवश्यक नहीं है। सतीश ने कहा, नहीं, आपने यदि अपना अधिकार खुद ही नष्ट न कर दिया होता तो हारान बाबू के लिए इस सतर्कता की ज़रूरत ना होती। इतनी रात को झगड़ा ना करें, जरा इसे समझने की कोशिश कीजिए। तीव्र कार्बोलिक एसिड का गंध पाते ही जिस प्रकार अपने उठाए हुए फन को सांप क्षण भर में हटाकर आघात करने की तैयारी को आत्मरक्षा के रूप में बदल देता है, उसी प्रकार यह निरुपमा, यह लीला कौशलमयी तेजस्विनी युवती क्षण भर में संकुचित होकर बोली, वह मेरे लिए क्या कहते हैं, सुना? उपेंद्र और चुप न रह सके। यद्यपि इस गर्विता नारी का संदिग्ध तिरस्कार उनको तप्त शूल की भांति भेद गया था, फिर भी उनका उच्च शिक्षित भद्र हृदय सतीश की इस जासूसी के विरुद्ध विद्रोह कर उठा। वह जो अन्यायपूर्ण उत्तेजना के द्वारा एक गुप्त रहस्य को खींचकर बाहर निकाल लाना चाहता था, इसे उन्होंने समझ लिया और सतीश को रोककर किरणमयी से बोले, आप सतीश के पागलपन पर ध्यान देकर क्यों परेशान हो रही हैं? पति की संपत्ति से आपको वंचित करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। इस विषय में आप निश्चिंत रहें। मैं तो यह समझता हूँ कि आपको विशेष सुविधा होगी। इसे ही ध्यान में रखकर हारान दादा कुछ लिखा पढ़ी कर देना चाहते हैं, किंतु यदि आपकी सम्मति ना होगी तो वह सब कुछ किसी तरह ना हो सकेगा। इस समय रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है, दरवाज़ा बंद कर दें। चलो सतीश, अब देरी ना करो। सतीश को ठेलकर गली के बीच खड़े हो मृदु हँसी हंसकर बोले, कल परसों फिर भेंट होगी। नमस्कार।